नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और दोस्तों, पिछले दिनों जो भारतीय शतरंज में नए इतिहास बने उसके बारे में अभी तक जो है पूरी दुनिया बात कर रही है। भारत ने 45वें शतरंज ओलंपियाड में डबल गोल्ड मेडल जीता। ऐसे ऐसे लोग हम देख रहे हैं, ऐसे ऐसे मीडिया संस्थान कवर कर रहे हैं, वीडियो लोग कवर कर रहे हैं जो पहले कभी चेस को कवर नहीं करते थे। तो ये एक अच्छी बात है, अच्छा संकेत जो है वो नज़र आ रहा है शतरंज के लिए। खैर, शतरंज ओलंपियाड हुआ सितंबर महीने में, सितंबर महीने का आज आखिरी दिन है और fide ने अक्टूबर माह की लिस्ट fide rating की जारी कर दी है। और पहली बार इतिहास में यहाँ पर हम देखें तो भारतीय शतरंज के खिलाड़ी जो है वो Viswanathan Anand के बाद अगर हम बात करें इतनी युवा एज में कोई 2800 के करीब पहुंच गया है। कौन कौन मैं बात कर रहा हूँ, अर्जुन और गुकेश की। तो जो रेटिंग लिस्ट आज जारी हुई है उस पर नज़र डालेंगे, देखेंगे कि आप देख सकते हो ये जो फिलहाल जो आपको तस्वीर दिख रही है इसमें आप देखिए आपको Magnus Carlsen दिख रहे हैं और हु इफान दिख रही हैं, लेकिन इनके ठीक बाजू में जो दो खिलाड़ी दिख रहे हैं गुकेश और दिव्या देशमुख। अगले सालों में अगर ये विश्व चैंपियन बन जाएं या वुमेंस के और मेल्स के नंबर एक खिलाड़ी बन जाएं तो कोई आश्चर्य जो है वो नहीं होना चाहिए। तो आइए नज़र डालते हैं यहाँ पर। सबसे पहले बात करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो कि Magnus Carlsen यहाँ पर जो है वो उनकी जो रेटिंग है वो नंबर एक पर है, 2831 fide rating के साथ नंबर वन के खिलाड़ी जो है वो Magnus Carlsen अभी भी जो है वो बने हुए हैं। साथ ही साथ आप देखिए हिकारू नाकामुरा भी 2802 रेटिंग के साथ यहाँ पर विश्व के नंबर दो खिलाड़ी बने हुए हैं। यहाँ पर नाकामुरा ने ओलंपियाड नहीं खेला था, कार्लसन ने खेला था, उनका एक पॉइंट गया है, ओवरऑल वो मेंटेन करते हैं। लेकिन उसके बाद तीसरा नाम है अर्जुन इरगैसी का। जी हाँ, आप में से बहुत लोग जानते होंगे कि कल अर्जुन एक मैच जो है वो बुंदेसलीगा लीग में हार गए हैं, जिसकी वजह से उनकी लाइव रेटिंग जो है वो two seven eight two seven nine zero समझ लीजिए हो गई है। बट एनीवे मुझे लगता है कि अगली लिस्ट पब्लिश होने के पहले हो सकता है अर्जुन कहीं ना कहीं खेलेंगे और हो सकता है कि वो वापस इसको क्रॉस करें। तो अधिकृत तौर पर इस पूरे माह जो है अर्जुन 2797 रहने वाले हैं और वो अधिकृत तौर पर विश्व के नंबर तीन खिलाड़ी बन गए हैं। आनंद जी के बाद ऐसा करने वाले वो भारत के दूसरे खिलाड़ी हैं जो विश्व रैंकिंग में तीसरे पायदान पर पहुंचे हैं। फाबियानो करुआना यहाँ पर 2796 रेटिंग के साथ जो है नंबर फोर पर हैं और गुकेश 2794 रेटिंग के साथ दुनिया में नंबर पाँचवें खिलाड़ी हैं। और गुकेश के पास अभी एक मौका होगा, इसी महीने वो यूरोपियन क्लब टूर्नामेंट खेलने वाले हैं और वो पहले बोर्ड पर खेलने वाले हैं, तो हो सकता है कि अट्ठाईस सौ जो है वो पार भी कर लें। खैर, अब्दुल सत्तरो नंबर छः पर हैं, अली रेजा खेले नहीं थे ओलंपियाड, नंबर सात सात पे। वे ही को जो है वो नंबर आप देखिए नंबर आठ पे बने हुए हैं, नेपोमिन्सी नंबर नौ और वेस्ली सो नंबर दस वेस्ली ने ओलंपियाड में अच्छा खेला और उसकी वजह से वो वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप टेन पे आ गए हैं। अच्छा, हर भारतीय खिलाड़ी में बात करें, आनंद जो है वो ग्यारहवें स्थान पर Viswanathan Anand जी, उन्होंने तो कोई टूर्नामेंट अभी खेला नहीं है हाल फिलहाल में, बट वो खेलने वाले हैं, बस अगले ही कुछ दिनों में आपको Viswanathan Anand यहाँ पर खेलते हुए मिलेंगे टूर्नामेंट। उसके बाद Praggnanandhaa रेटिंग में उनको चार पाँच अंकों का थोड़ा नुकसान हुआ है, बट वो बारहवें स्थान पर हैं। आ, इसके बाद भारतीय खिलाड़ियों में विदित गुजराती को फ़ायदा हुआ है, वो two seven two six rating के साथ अब विश्व के बाईसवें नंबर के खिलाड़ी हैं। बड़ी बात यहाँ पर आप देखिए, डिंग लीरेन वर्ल्ड रैंकिंग में इक्कीसवें स्थान पर हैं, 21 पोजीशन पर हैं डिंग लीरेन दुनिया में। और ये एक आप देखिए पहली बार कोई world champion, current world champion, अगर आप पिछले चार पाँच दशकों की बात भी कर लें, पहली बार वर्ल्ड चैंपियनशिप खेलने के पहले वो वर्ल्ड चैंपियन टॉप ट्वेंटी से बाहर हो गया है। ये देखना होगा कि वो वर्ल्ड चैंपियनशिप में कैसा खेल दिखाएंगे। और भारतीय खिलाड़ियों में और खिलाड़ियों की अगर हम बात करें वर्ल्ड रैंकिंग में, तो अरविंद चिदम्बरम नंबर थर्टी थ्री पे हैं विश्व में two six nine eight rating के साथ। उसके बाद हरिकृष्णा की रेटिंग में थोड़ा सुधार हुआ है, टू सिक्स एट एट हो गए हैं वो, फोर्टी टू नंबर पर हैं हरिकृष्णा। और Nihal sarin two six six eight rating के साथ जो है, निहाल थोड़ा नीचे चले गए हैं, उम्मीद है वो वापस आएंगे ऊपर, फिफ्टी एट नंबर पर है यहाँ पर। रौनक साधवानी टू सिक्स फाइव नाइन rating के साथ यहाँ पर आप देख सकते हो, आ, वो सिक्सटी सिक्स नंबर पर हैं रौनक। और टॉप हंड्रेड में अगर आप भारतीय खिलाड़ियों की बात करोगे तो एस एल नारायण नाइन्टी फाइव पर हैं, वो भी सत्ताईस सौ टच कर गए ऑलमोस्ट, टू सिक्स फोर जीरो पर हैं। और नाइन्टी एट नंबर पर टू सिक्स थ्री नाइन rating के साथ अभिमन्यु पौराणिक हैं। टॉप हंड्रेड में ग्यारह भारतीय खिलाड़ी हैं, मतलब दस प्रतिशत से भी अधिक भारतीय खिलाड़ियों का कब्जा आपको टॉप हंड्रेड में यहाँ पर नज़र आता है। तो ये भारत का बढ़ता हुआ दबदबा है। तो इसके बाद बात करेंगे वुमेन सेक्शन की, तो वहाँ पर क्या चेंजेस जो है वो हुए हैं। तो अगर हम देखें यहाँ पर तो टॉप हंड्रेड वुमेंस में अगर हम नज़र डालेंगे तो कोनेरू हम्पी नंबर सिक्स पर बनी हुई हैं टू फाइव थ्री ज़ीरो रेटिंग के साथ। और ऊपर से जो टॉप आप देखिए टॉप सिक्स सेवन खिलाड़ी हैं जो, sorry top seven sorry top eight खिलाड़ी जो हैं, इनमें से किसी ने भी इस बार ओलंपियाड नहीं खेला, जो अपने आप में एक थोड़ी सी चौंकाने वाली बात थी। और सिर्फ नाना दागनिजे ने खेला था जॉर्जिया से, वो थोड़ी सी रेटिंग उनकी बढ़ी है, वो नौवें स्थान पर पहुंच गई हैं। और भारत की दिव्या देशमुख, ये सबसे बड़ा, आप बोलें कि ओलंपियाड का सबसे बड़ा सितारा कोई रहा है वुमेन्स सेक्शन में जिसने सबसे ज़्यादा गेन किया है, तो वो दिव्या देशमुख हैं, जिन्होंने तीसरे बोर्ड पर गोल्ड मेडल भी लिया। और दिव्या 250 रेटिंग के साथ अब नंबर 11 है वर्ल्ड में, इंडिया नंबर टू है।
हरिका आखिरी मैच जीता, उन्होंने थोड़ी सी सुधार किया तो हरिका टू फोर नाइन थ्री के साथ नंबर चौदहवें नंबर पर हैं और पंद्रहवें नंबर पर हैं वैशाली, जिनका टूर्नामेंट बहुत खास नहीं गया टू फोर एट सेवन rating के साथ। और इसके बाद भारतीय खिलाड़ियों में अगर हम बात करेंगे, चार खिलाड़ी आप देख सकते हैं टॉप पंद्रह के अंदर हैं भारत के। उसके बाद आपको तानिया सचदेव मिलेंगी फिफ्टी फोर्थ पोजीशन में। तानिया ने भी थोड़ी रेटिंग में सुधार और कर लिया यहाँ पर। वंतिका अग्रवाल जो कि नंबर फोर बोर्ड की गोल्ड मेडल थी, वो टू थ्री नाइन टू rating पर हैं, फिफ्टी एट नंबर पर वो पहुंच गई हैं। उन्होंने भी शानदार खेल दिखाया, उनकी रेटिंग भी काफ़ी यहाँ पर जो है उसमें सुधार हुआ है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि टोटल पाँच खिलाड़ी हैं भारत के जो कि भारतीय टीम में खेले, वही खिलाड़ी आपको विश्व रैंकिंग में टॉप सिक्सटी खिलाड़ियों की दुनिया के अंदर जो है वो नज़र आते हैं। उसके बाद वेलपुला सरायू हैं सेवेंटी सिक्स नंबर पर, यहाँ पर ये छठी भारतीय खिलाड़ी हैं। भक्ति कुलकर्णी हैं एटी टू पर, सातवीं भारतीय खिलाड़ी महिला शतरंज में, और उसके बाद सविता श्री नाइन्टी नाइन पर हैं। तो आठ खिलाड़ी हैं यहाँ पे भी अगर हम देखें तो सौ में से आठ, अगर दो सौ देश होते हैं दुनिया में शतरंज जो खेलते हैं, अगर वुमेंस में माने एक सौ अस्सी भी खेलते हैं तो बड़ी बात है कि आपके सौ में से आठ खिलाड़ी हैं। मुझे लगता है आने वाले समय में ये और भी नंबर जो है वो बढ़ेंगे खिलाड़ियों के। इसके बाद अगर हम बात करेंगे टॉप हंड्रेड जूनियर्स की, तो उसमें आप देखिए टॉप अगर हम दस बीस भी देखें तो गुकेश आप देख सकते हो अभी रहने वाले हैं, वो दो साल और रहेंगे जूनियर्स की लिस्ट में। वर्ल्ड चैंपियन बनने के बाद भी वो जूनियर्स की लिस्ट में रहेंगे। तो मैं fide की साइड देखना चाहूँगा कि गुकेश जब वर्ल्ड चैंपियन बन जाएंगे या दुनिया के नंबर एक खिलाड़ी बन जाते हैं तो जूनियर की लिस्ट में भी क्या वो बने रहते हैं साथ में। अब्दुल सत्तारोव नंबर टू पर है और मैं बोल रहा हूँ एक ना एक दिन इन दोनों के बीच वर्ल्ड चैंपियनशिप जरूर आपको देखने मिलेगी। फिर Praggnanandhaa का नाम आता है, Nihal sarin नंबर छः पे हैं, ये उनका जूनियर का आखिरी साल है, जबकि Praggnanandhaa एक साल और जूनियर में रहने वाले हैं। और रौनक साधवानी हैं, वो भी अभी जो है एक साल और जूनियर लिस्ट में जो है वो रहेंगे यहाँ पर। और लियोन मेंदोंसा हैं। तो अगर आप जूनियर की लिस्ट देखिए तो आप टॉप ट्वेंटी में अगर आप देखें तो आपको कितने चार यहाँ पे पाँच छः सात छः खिलाड़ी आपको टॉप ट्वेंटी में मिल जाते हैं भारत के। प्रणेश एम है फिर ट्वेंटी वन में। तो जूनियर में खैर बहुत सारे खिलाड़ी हैं जिनका नाम है यहाँ पर टॉप हंड्रेड में। और गर्ल्स जूनियर में आप देख सकते हो कि दिव्या ने जो है काफ़ी यहाँ पर एक बढ़त बनाई हुई है। बीबी सारा भी ज़रूर जो है मुझे लगता है आने वाले समय में ये उभर करके आएंगी कजाकिस्तान की, जिन्होंने हरिका को भी हराया था fide ओलंपियाड में। और खैर दिव्या भी आप देखिए, ये बीबी सारा का आखिरी ईयर है जूनियर का, और दिव्या जो है दुनिया की नंबर एक जूनियर खिलाड़ी जो है वो बनी हुई हैं। यहाँ पर वेलपुला का नाम भी टॉप टेन में आता है, सविता श्री हैं और और यहाँ पर रक्षिता रवि हैं। तो इस तरह से ये टोटल रैंकिंग है। अगर हम बात करेंगे फेडरेशन की रैंकिंग की, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग है, टॉप फेडरेशन कौन है, तो यहाँ पर आप देखिए यूएसए नंबर वन अभी भी बना हुआ है, भारत नंबर टू है। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। एवरेज रेटिंग देखिए टू सेवन थ्री सेवन और यहाँ पर टू सेवन थ्री ज़ीरो, मतलब एक सौ तीस। यहाँ पर आप देखिए तो भारत और यूएसए में तेरह पॉइंट का अंतर है। और अगर आप इस तेरह को गुना कर दो 10 से, जो कि एवरेज रेटिंग, तो 130 टोटल एवरेज रेटिंग में अगर आप देखेंगे 10 खिलाड़ियों के ज्वाइंट में भारत रेटिंग में पीछे दिखता है यूएसए से। बट चाइना और भारत का जो डिफरेंस है वो काफ़ी अब बढ़ चुका है। अगर आप देखें तो यहाँ पर लगभग मतलब 290 पॉइंट का डिफरेंस है भारत के टोटल 10 खिलाड़ियों की रेटिंग ज्वाइंट कर दें और चाइना की, तो ये काफ़ी डिफरेंस बढ़ा है। रूस को रैंकिंग दी गई है यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर आप देख सकते हो। तो अगर हम भारतीय खिलाड़ियों की जगह देख लें कौन से खिलाड़ी हैं टॉप टेन पर जिनका लिस्ट है, मेरे ख्याल से शायद हाँ यहाँ पर आ गया नाम, तो आप देख सकते हो अर्जुन हैं, गुकेश हैं, आनंद और यहाँ पे Praggnanandhaa, पांच खिलाड़ी सत्ताईस सौ के ऊपर हैं। अरविंद मोहाने पे हैं, हरिकृष्णा मुझे लगता है कभी भी वापस आएंगे, निहाल भी लौटेंगे, मुझे लगता है एसएल भी जो है ये खिलाड़ी जगह बनाएंगे, रौनक बना सकते हैं इन फ्यूचर में। तो काफ़ी खिलाड़ी हैं जो इन फ्यूचर सत्ताईस सौ क्लब में जो है वो शामिल हो सकते हैं। तो इस तरह से हम देखें तो भारत काफ़ी अच्छा कर रहा है। अगर हम देखें यहाँ पर वुमेंस में, वहाँ पर भी आपको भारतीय टीम जो है वो नंबर तो दो दिखेगी। वहाँ पर हालांकि चीन और भारत में मुझे लगता है अभी भी महिला शतरंज में बहुत काम करना बाकी है और अगला ओलंपियाड जो होगा उसमें चीन फिर से मेन टीम लेकर के आ सकता है। इट्स नॉट मतलब कि किस, किसी के लिए भी ओलंपियाड जीतना आसान नहीं होता और भारतीय टीम अगले साल तक बहुत, अगले दो सालों में और स्ट्रांग हो जाएगी। बट ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी भारत नंबर दो है। और जब हम मिक्स की बात करते हैं, मिक्स फेडरेशन में भारत यहाँ पे भी नंबर दो है। हालांकि ये जो मिक्स फेडरेशन की रैंकिंग है मुझे लगता है इसमें कभी ना कभी बदलाव जो है वो आएगा और भारत शायद नंबर वन पे पहुंच जाएगा। मेंस एंड वुमेंस दोनों को अगर हम मिला लें, यहाँ पे भारत इसमें भी नंबर दो है। तो भारत नंबर दो लगातार बना हुआ है वर्ल्ड रैंकिंग में, दबदबा भारत का मजबूत है और आने वाले समय जो है वो भारत के लिए बहुत अच्छा होने वाला है। तो वर्ल्ड रैंकिंग की खबर ये, फ़िलहाल ताज़ा खबर ये कि गुकेश और अर्जुन दोनों की रैंकिंग में बदलाव हुआ है, बड़ा बदलाव हुआ है और दोनों वर्ल्ड टॉप फाइव में ऑफिशियली अधिकृत तौर पर जो है अब मौजूद हैं एक साथ, जो कि पहले कभी नहीं हुआ कि एक साथ दो खिलाड़ी टॉप फाइव में भारत के जो है वो एंटर हुए हैं। और आनंद के बाद, आनंद जी के बाद पहली बार हुआ है कि कोई खिलाड़ी टॉप फाइव में जो है वो जगह बनाने में, टॉप थ्री का तो जो अर्जुन ने रिकॉर्ड उन्होंने बराबर किया है, वो भी एक बड़ी बात है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आपको fide rating के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको fide rating हासिल करनी हो और आपको इसके बारे में जानकारी ना हो तो हमारे चैनल पे इसके बारे में बराबर एक वीडियो है कि कैसे fide rating जो है वो हासिल की जाती है। तो चलिए दोस्तों, अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद दोस्तों।